दिल्ली उच्च न्यायालय ने मंगलवार को दिल्ली waqf board मनी लॉन्ड्रिंग मामले में aam aadmi party के विधायक Amanatullah Khan को प्रवर्तन निदेशालय द्वारा जारी समन के खिलाफ तत्काल राहत देने से इनकार कर दिया। उच्च न्यायालय ने गुरुवार को मामले की सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया। ED ने Amanatullah Khan को 30 जनवरी तक व्यक्तिगत रूप से पेश होने के लिए समन जारी किया था। इस पर Amanatullah Khan ने दिल्ली high court में याचिका दाखिल करके ED की ओर से जारी समन को चुनौती दी थी। ED के वकील ने स्थगन की मांग की थी। high court ने Amanatullah Khan को तत्काल राहत देने से इनकार करते हुए मामले की सुनवाई को गुरुवार तक के लिए टाल दिया है। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने दिल्ली waqf board मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आप विधायक Amanatullah Khan को आरोपी बताया है। ED का कहना है कि Amanatullah Khan के इशारे पर 36 करोड़ रुपए की संपत्ति में मनी लॉन्ड्रिंग की गई। आरोप है कि Amanatullah Khan ने दिल्ली waqf board में कर्मचारियों की अवैध भर्ती से अवैध आय अर्जित की, सहयोगियों के नाम पर अचल संपत्ति खरीदने के लिए पैसों का निवेश किया। Amanatullah Khan के कथित सहयोगी जीशान हैदर, दाऊद नासिर और जावेद इमाम को नवंबर 2023 में ED ने अरेस्ट किया था। ED ने पूछताछ के लिए Amanatullah Khan को बुलाया था। दरअसल ED के समक्ष व्यक्तिगत रूप से पूछताछ से छूट के लिए Amanatullah Khan ने दिल्ली high court में अर्जी दाखिल की थी, लेकिन उन्हें तत्काल राहत नहीं मिल सकी है। high court ने मामले की सुनवाई गुरुवार तक के लिए टाल दी है।